कि आप प्रेस के सामने जाकर जो उनका दृष्टि पत्र है या जो उनका मैनिफेस्टो है, उस मैनिफेस्टो के बारे में वो बात करें। आप सब मुझसे ज़्यादा जानते हैं और बॉडी लैंग्वेज को आप हमसे काफ़ी ज़्यादा पहचानते हैं, लेकिन जिस प्रकार से उस मैनिफेस्टो को पढ़ा गया, इससे साफ जाहिर होता था कि भारतीय जनता पार्टी के जितने नेता हैं उनको यही लग रहा है कि किसी न किसी तरह से एक हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं, हमारे जो प्रधानमंत्री हैं, उनकी छवि या उनका जो ब्रांड है उसके जोर पर शायद हम इस इलेक्शन को निकाल लें। लेकिन अगर आप देखिए, वो पूरी लगभग 32 मिनट की प्रेस वार्ता थी। उस प्रेस वार्ता को देखकर बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे कि वो एक चिप्स का पैकेट हो। आप चिप्स का पैकेट जब खरीदते हैं तो बिल्कुल भरा सा लगता है, लेकिन जब आप उसको खोलते हैं तो उसके अंदर सिर्फ तीन चार टुकड़े ही मिलते हैं। ये प्रेस वार्ता भी वैसी थी कि 30 मिनट के अंदर अगर आप कुछ इसमें मीनिंगफुल, अगर आप इसमें कुछ ऐसा ढूंढें जो जनता के हित का हो या जो जनता के लिए हो, वो आपको शायद दिखाई नहीं देगा। एक मैनिफेस्टो एक दृष्टि पत्र होता है, एक पार्टी की मानसिकता होती है, एक वो एक पाथ होता है, एक जो आपका माइंडसेट है कि हम देश के बारे में क्या सोच रहे हैं, देश की जनता के बारे में क्या सोच रहे हैं, देश के मुद्दों के बारे में क्या सोच रहे हैं। इस दृष्टि पत्र के अंदर जो देश के प्रमुख मुद्दे हैं, जो सबसे बड़ा बेरोजगारी, उसके बारे में कुछ नहीं लिखा हुआ। सबसे बड़ा मुद्दा हमारा है किसान, किसानों की आय, किसानों की घटती हुई आय, किसानों की आत्महत्याएं, उसके बारे में इसमें कोई वर्णन नहीं है। हमारा श्रमिक जो बढ़ती एक इतनी बढ़ती हुई महंगाई के कारण जो बोझ के तरह दबा हुआ है, अपने दिनचर्या के जो खर्चे हैं उसको चला नहीं पा रहा, उसके बारे में इसमें कोई मेंशन नहीं है। महिलाएं जो हम नारी शक्ति के बारे में हम जो बात करते हैं, उसमें केवल एक वर्णन है छोटा सा कि हमने तैंतीस प्रतिशत के बारे में बात की है, तो वो केवल बात की है। प्रैक्टिकली अगर आप देखें, जो भी अभी लिस्ट आई है लोकसभा की भारतीय जनता पार्टी की, उसके अंदर महिलाओं की प्रतिशत जो है वो बारह प्रतिशत के आसपास है। तो कथनी और करनी में वहाँ पे भी अंतर है। तो बोलने का मतलब ये है कि इस दृष्टि पत्र को एक इस प्रकार से बनाया गया है कि हिंदुस्तान की जनता जो है उसको कुछ लेना देना नहीं किसी चीज़ से। वो सुबह उठती है, टीवी खोलती है, वहाँ पर उसको नरेंद्र मोदी जी दिख जाते हैं, उससे उनका पेट भी भर जाता है, उससे उनका जो है घर का खर्चा भी चलना शुरू हो जाता है, उससे वो प्रफुल्लित हो उठते हैं और इसके अलावा उनको कुछ नहीं चाहिए। सो एक बिल्कुल उदासीन जो है ये घोषणा पत्र जो है या दृष्टि पत्र है। अब इस दृष्टि पत्र को अगर आप कांग्रेस के दृष्टि पत्र से अगर आप मिला के देखें तो आपको पता चलेगा कि जो भी आज हमारे राष्ट्र के मुद्दे चल रहे हैं, चाहे वो महंगाई का हो या बेरोज़गारी का हो या महिला का हो, महिला सुरक्षा का हो, किसानों का मुद्दा हो, श्रमिकों का मुद्दा हो, और इसके अलावा जो दो तीन बहुत बड़े मुद्दे और जो हिमाचल से संबंधित हैं, जैसे कि अग्निवीर स्कीम। अग्निवीर स्कीम आप सारे जानते हैं कि Himachal Pradesh, स्पेशली डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा और चंबा, ये एक ऐसे हमारे ज़िले हैं जहाँ पर contribution to the army as a percentage of the overall population Hindustan में सर्वाधिक है। हमारे जो शहीद हैं, जो शहीदों की uh, हमारी संख्या है as a percentage to the population, वो हिंदुस्तान में नंबर वन है। यहाँ पर जब हम सवेरे उठते थे और उठ के जब आप किसी ग्राउंड में जाते थे, किसी सड़क पे जाते थे, वहाँ पे सैकड़ों बच्चे जो थे वो सुबह भाग रहे होते थे, क्योंकि उनका एक उद्देश्य था कि हम अपना जो है जो ग्राउंड क्लियर करेंगे और ग्राउंड क्लियर करने के बाद हम आर्मी में जाएंगे। जब से ये अग्निवीर स्कीम आई है, इस अग्निवीर स्कीम की वजह से आप देखिए कि एक उदासीनता आर्मी की तरह जो है वो बढ़ गई है। सीधा का सीधा जो है पेट पे लात जो है हमारे जो बेरोज़गार युवा हैं उनके ऊपर पड़ी है और एक बहुत बड़ा एक ज़रिया अपनी ज़िंदगी को बदलने का जो हिमाचलियों के पास था और डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के लोगों के पास था, वह सरकार ने हमसे छीन लिया। कांग्रेस के घोषणा पत्र में अग्निवीर के ऊपर बड़ा क्लियरली लिखा हुआ है कि जैसे ही हम पावर में वापस आते हैं अग्निवीर स्कीम को बंद किया जाएगा और रेगुलर भर्ती जो है वो आर्मी में चालू होगी। इसी प्रकार बहुत ज़्यादा फर्क है इन दोनों मैनिफेस्टोज का। और भारतीय जनता पार्टी का जो नारा है आपकी बार 400 पार, हमारा नारा ये है कि साउथ में साफ, बाकी हिंदुस्तान में हाफ। 180 से कम सीटें जो हैं ये भारतीय जनता पार्टी की आने वाली हैं और 4 जून को सरकार जो केंद्र में बनेगी वो कांग्रेस की सरकार होगी। और ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ, बड़ी जिम्मेदारी से बोल रहा हूँ, क्योंकि 130 सीट साउथ के अंदर हैं और आपके दोस्त हैं, आपके मतलब कुलीग्स होंगे आपके बाकी स्टेट्स में, अगर आप उनसे बात करके देखें तो आपको यही पता चलेगा कि 3-4 सीट कर्नाटक की और 2-3 सीट तेलुगु देशम की छोड़कर केरला के अंदर, आपका तमिलनाडु के अंदर, आपका तेलंगाना के अंदर जो है भारतीय जनता पार्टी कम्प्लीटली साफ है। और बाकी स्टेट्स में भी जहां पर आप ऑलरेडी मैक्सिमम सीट्स ले चुके थे, अब आप उस, उस, उसके बराबर आप पहुंचने नहीं वाले हो। तो मेरा बोलने का मतलब यही है कि जो भी अभी इस समय ट्रेंड आ रहे हैं, ये ट्रेंड यही है कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो केंद्र में अपनी सरकार नहीं बनाएगी। उसके बाद हम आते हैं Himachal Pradesh के अंदर। Himachal Pradesh में एक दुष्प्रचार फैलाया ये जा रहा है कि कांग्रेस की सरकार अल्पमत में है। मेरा सिर्फ ये बोलना है कि अगर आपने बेसिक मैथमेटिक्स पढ़ा हो तो बेसिक मैथमेटिक्स में ये पता चल जाएगा कि आज जो विधानसभा की संख्या है वो विधानसभा की संख्या है 62। हमारा हाउस है बासठ का, क्योंकि छः लोग जो है वो निष्कासित हैं इस सदन से। बासठ के अंदर जो कांग्रेस की संख्या है वो कांग्रेस की संख्या है चौंतीस, मेजॉरिटी को के लिए हमको चाहिए इकतीस। तो कहाँ से अल्पमत की सरकार है? ये बात जो है कि भारतीय जनता पार्टी का एक जो एक आइडिया होता है कि झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो, तब तक झूठ बोलो जब तक लोग मान ना लें, ये बिल्कुल उसी का एक जो है आगे आपका जो एक एक जो लीक है उसी के हिसाब से ये चलने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मेरा आपको और आपके ज़रिए सबको यही बताना है कि ये सरकार जो है, ये सरकार ना कभी अल्पमत में थी और 4 जून के बाद ये सरकार जो है ये दोबारा 40 के आंकड़े के साथ अगले अपने पाँच साल, अगले जो साढ़े तीन साल है ये उसको पूरा करेगी। अब हम आते हैं एक आखिरी मुद्दे पे, और ये आखिरी मुद्दा ये है कि ये नौबत आई कैसे और इस नौबत के पीछे जो था वो जो घटनाक्रम था वो क्या हुआ। मैं किसी के ऊपर कोई आक्षेप नहीं लगा रहा, लेकिन हम सब एक सोच विचार करने वाले लोग हैं और आपको छः व्यक्तियों ने ये बताया होगा कि हमने पार्टी इसलिए छोड़ी कि हमारा दम घुट रहा था, हमारे काम नहीं हो रहे थे और हमें सम्मान नहीं मिल रहा था। उसी के साथ इन्होंने ये भी बोला कि पहला जो हमने सिम्टम दिखाया वो ये दिखाया कि जब हमारे राज्यसभा का चुनाव हुआ, उस राज्यसभा के चुनाव में हमने उस व्यक्ति को वोट डाला जो Himachal Pradesh से था, चाहे वो हमारी पार्टी का नहीं था, और हमने Himachal Pradesh के आत्मसम्मान को हमने बचाया। तीसरी चीज़ ये कहते थे कि हमारा जो है वो काम नहीं हो रहे थे, इस करके हमने जो है पार्टी छोड़ी। अब आप घटनाक्रम को अगर आप देखिए तो मेरे सिर्फ दो या तीन प्रश्न हैं जो आपके ज़रिए मैं पूछना चाहूँगा। पहली बात, जब अभिषेक मनु सिंघवी जी का नॉमिनेशन हुआ, जब उनका नाम जो है वो प्रपोज किया गया, इन छः में से किसने पार्टी के फोरम के अंदर, पार्टी के फोरम के बाहर, मीडिया के अंदर ये बात बोली कि हिमाचल के नहीं हैं, हमको इनको वोट देना नहीं चाहिए? एक भी व्यक्ति का एक भी बाइट ऐसा नहीं है। उसके बाद क्या हुआ कि जब नॉमिनेशन भरा जाता है तो उस नॉमिनेशन को अनुमोदन किया जाता है, हम उसके ऊपर साइन करते हैं। ये छः के छः व्यक्तियों ने उस नॉमिनेशन के ऊपर साइन किया, इन सब के छः प्लस तीन नौ के नौ के साइन है। उस समय किसी ने नहीं बोला कि ये मनु सिंघवी जी Himachal Pradesh के नहीं हैं, हम साइन नहीं करेंगे और हमारी अंतरात्मा नहीं मानेगी। आपकी अंतरात्मा इसलिए मान गई कि आप 30-40 साल पुरानी पार्टी को आप छोड़ के चले गए, लेकिन उस समय आपने ना तो मुख्यमंत्री जी को, ना हाईकमांड को, ना अपने किसी कुलीग को ये बोला कि ये भारी है, हमको इसको वोट नहीं देना चाहिए। अगले दिन वोटिंग थी, वोटिंग से एक रात पहले अभिषेक मनु सिंघवी जी का जो था एक रात्रि भोज था, उसमें सारे के सारे आए, सबने भरपेट खाना खाया, सबने हंसी ठिठोली की और चले गए। उस समय भी किसी ने नहीं बोला कि जो है अभिषेक मनु सिंघवी भारी हैं। सुबह उठते ही जब वोट डाला तो वोट उन्होंने जाकर किसी और को डाल दिया। ये किन कारणों से हुआ, मैं इसके बारे में बात शायद नहीं करना चाहता, मुझे लगता है ये सभी को पता है। रही बात दूसरी कि हमारे काम नहीं हो रहे थे, विधायक का काम होता क्या है? विधायक का काम ये होता है कि मेरी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है, मेरा जो हलका है, इसके विकास के लिए क्या मैं पैसे लेके आ पा रहा हूँ या नहीं लेके आ पा रहा हूँ। क्योंकि एरिया का विकास होगा, पैसे अगर आएंगे, एरिया का विकास होगा, अगर कॉन्स्टिट्यूएंसी का विकास होगा, तभी जाकर जो है हम आ, अपनी जनता को जवाब दे पाएंगे। छः की छः कॉन्स्टिट्यूएंसीज का अगर मैं आपको डेटा निकाल के दूँ तो आपको ये पता चलेगा कि इन छः कॉन्स्टिट्यूंसीज में इतना काम पिछले चौदह महीने में हुआ है जो उसके पिछले पाँच साल में नहीं हुआ। मैं धर्मशाला की बात करता हूँ। केवल धर्मशाला के अंदर ढाई सौ करोड़ का जो ढंगवार का जो मिल्क चिलिंग प्लांट है 250 करोड़ की लागत वाला, ये सीएम साहब ने ना केवल इसकी मंजूरी दी है और उसके ऊपर जो काम जो है वो चालू हो गया है। इसके अलावा मैं जो हमारे पुराने विधायक थे उनके फेसबुक को मैं स्क्रॉल कर रहा था, मैं सिर्फ जनवरी तक पहुंचा और उसी के बीच में मेरे को ये ढंगवार का प्लांट दिख गया ढाई सौ करोड़ का, एक यूनिटी मॉल दिख गया एक सौ बत्तीस करोड़ का, उसके बाद दस नलकूप और छः हैंडपंप दिख गए, उसके बाद जो है वाटर सप्लाई की बारह करोड़ की स्कीमें दिख गई। अभी मैं सिर्फ अभी से लेकर जनवरी तक पहुंचा था। तो मेरा बोलने का मतलब ये है कि जब आपकी सड़कें बन रही हैं, जब आपके जो है बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, जब आपकी वाटर सप्लाई की स्कीम्स चल रही हैं, जब आपकी कूलें रिपेयर हो रही हैं, तो ऐसा वो कौन सा काम था जो आपका नहीं हो रहा था। सिमिलरली बड़सर के अंदर लगभग ढाई सौ से पौने तीन सौ करोड़ की फ्रेश स्कीमें जो है सैंक्शन हुई हैं। सुजानपुर के अंदर दो सौ से ढाई सौ करोड़ की स्कीमें जो है वो सैंक्शन हुई हैं। यही हाल आप देखिए हमारा लाहौल स्पीति का। लाहौल स्पीति के अंदर पहला हमारा जिला था जहाँ पे पंद्रह सौ पंद्रह सौ रुपये ना केवल शुरू हुए बल्कि औरतों के, जो महिलाओं के, बहनों के खाते में आ भी गए। तो मुझे ये बात समझ नहीं आती कि बाहरी होने के ऊपर जो आपने बात बोली वो वैलिड नहीं है, जो आपने बोला हमारे काम नहीं हो रहे थे ये भी वैलिड नहीं है। आपका दम सिर्फ इसलिए घुट रहा था क्योंकि आपकी एक महत्वाकांक्षा थी और वो महत्वाकांक्षा थी आपकी आ, मंत्री बनने की। आपको मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिली, आपने जो भी अपने मैकेनिज्म आपने जो किए आप करके पार्टी से चले गए। अब कम से कम लोगों को सच तो बता दो कि आप गए क्यों। अब आप देखिए, मंत्रिमंडल में केवल बारह मंत्री बन सकते हैं मुख्यमंत्री जी को मिलाकर, और एक मुख्यमंत्री का रोल जो होता है क्रिकेट के कैप्टन की तरह होता है। जब मैं अपनी टीम चूज चूज करता हूँ एक मैच के लिए, मुझे ये देखना होता है कि आज स्पिन बॉलर चलेगा या आज जो है फास्ट बॉलर चलेगा, आज जो बैटिंग के लिए मुझे डिफेंसिव प्लेयर चाहिए या पिच हिटर जो है वो चाहिए, विकेट कीपर जो अकेला स्टैंड लोन विकेट कीपर चाहिए, विकेट कीपर बैट्समैन चाहिए। तो एक टीम का सिलेक्शन पूरा का पूरा मुख्यमंत्री जी का प्रेरोगेटिव है। अगर आप उस टीम में शामिल नहीं हुए तो आपका फ़र्ज़ ये बनता है कि सरकार हमारी है, अपने एरिया के हम काम कराएं और काम कराकर अपनी पार्टी की तरफ लॉयल्टी दिखाएं। लेकिन आपने क्या किया, आपने पार्टी छोड़ी और उस पार्टी को ज्वाइन कर लिया। आपने पार्टी क्यों छोड़ी? क्योंकि हमारा यहाँ पर दिल घुट रहा था और हमारा यहाँ पे सम्मान नहीं मिल रहा था। आप कहाँ गए? आप उस पार्टी में गए जिन्होंने अपने सत्रह विधायकों के टिकट, इसी सिटिंग एमएलए के टिकट आपने काट दिए। आपने जियालाल जी का टिकट काटा, आपने जो है आ, हमारे आ, जो मंत्री थे उनका टिकट जो है नूरपुर से बदल कर आपने फतेहपुर कर दिया, आपने ज्वाली में जो है अर्जुन ठाकुर जी का टिकट काट दिया, आपने यहाँ से नहरिया जी का टिकट काट दिया, आपने किशोरी लाल जी का टिकट काट दिया आनी से, आपने हीरा लाल जी का टिकट काट दिया करसोग से, आपने दरंग से टिकट काट दिया। आप तो अपने लोगों के ऊपर जो है विश्वास नहीं कर रहे और अपने लोगों को उठाकर जो है डंप कर रहे हो कहीं पर, वहाँ पर आपको जो है सम्मान कहाँ से मिलेगा? इसके अलावा आपने अपने दो सिटिंग एमएलए मंत्रियों की कॉन्स्टिट्यूएंसियाँ बदल दी और कॉन्स्टिट्यूएंसियाँ बदल के आपने उन दोनों को हरवा दिया। तो बोलने का मतलब मेरा ये है कि आप छोड़कर उस पार्टी में गए हो जो अपने लोगों के ऊपर ही विश्वास नहीं करते। आपके माध्यम से मैं सिर्फ एक संदेश जो है वो मैं देना चाहता हूँ भारतीय जनता पार्टी के कर्मठ कार्यकर्ताओं के लिए, और मैं इसलिए बोल रहा हूँ और बड़ी जिम्मेवारी से बोल रहा हूँ, ये उन परिवारों के लिए है जिनके पिताजी या दादाजी 1980 में साइकिल पे बैठकर 20-20 किलोमीटर जो पैदल जाकर जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी के फाउंडर मेंबर बने और अपनी पर्चियां कटवाई। आज जब बाहर से जो व्यक्ति बोलता है कि मैं आपको सीट जिता के देख सकता हूं, उसके प्रलोभन पे आकर जब ये आपको लेके आपकी आइडियोलॉजी का डाइल्यूट कर रहे हैं, आज आपने अगर इनको जीतने दिया, ये जो छः लोगों के जिनके इलेक्शन हैं, तो मैं आपको बता रहा हूँ साढ़े तीन साल के बाद आपकी पार्टी जो है, आपका जो कोर आइडियोलॉजी से पूरी की पूरी जो आपकी आइडियोलॉजी जो आप कहते हैं, चाहे मैं उससे सहमत हूँ या नहीं हूँ, उससे हट जाएगी। और होगा क्या कि जिस प्रकार भारतीय जनता पार्टी ने पिछली बार कोशिश की कि अपनी आंखों में कांग्रेस का काजल डालकर लोगों को लुभा लेंगे, लेकिन सक्सेसफुल नहीं हुए, इस बार भी बिल्कुल वैसा होगा। इलेक्शन तो आप हार जाओगे, लेकिन ये हार है, ये इतनी करारी होनी चाहिए कि इसके बाद कोई अगर अपनी आइडियोलॉजी को छोड़कर कहीं जाने की कोशिश करे तो उसको चार बार सोचना पड़े कि जो जनता है, ये Himachal Pradesh की जनता है, ये पढ़ी लिखी जनता है, ये सिर्फ अगर हम कुछ भी उनको बरगलाने के लिए बोल देंगे तो उसके चक्कर में आने वाली नहीं है। तो इसी के साथ बेसिकली मैं यही आपको बोलना चाहूँगा कि छः जो विधायक हमारे हैं, इनका जो अभी इलेक्शन होगा, जब चार जून को आपका रिजल्ट आएगा, ये बड़ा चौंकाने वाला रिजल्ट होगा। चौंकाने वाला इसलिए नहीं कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा, चौंकाने वाला इसलिए होगा क्योंकि मार्जिन इतना बड़ा होने वाला है इसका कि आज तक के इतिहास में शायद Himachal Pradesh में ये हुआ ना हो। बहुत बहुत धन्यवाद।
क्वेश्चन प्लीज।
पठानिया जी, तंज ये कस रहे हैं नेता प्रतिपक्ष की अभी तक जो है आप लोग अपने प्रत्याशियों को ही जो है वो डिक्लेयर नहीं कर पा रहे हैं और ये लोग जो हैं वो मैक्सिमम जो उनकी विधानसभा है उसमें भी होकर आए हैं और प्रत्याशी आपके चुनावों तक जो है वो हो जाएंगे डिक्लेयर, ये भी वो उन्होंने तंज कसा है।
नहीं, देखिए ऐसा है कि आ, मैं एक क्लिप देख रहा था जो लोकसभा के प्रत्याशी हैं, वो लोकसभा के प्रत्याशी कांगड़ा के आ, वो जा रहे हैं, वो जहाँ जहाँ जा रहे हैं आ, आगे उनके कोई भी नहीं है। ठीक है, जब आप जब आप किसी इनविजिबल कैंडिडेट के साथ इलेक्शन लड़ते हैं तो आप क्या बोलोगे? आप वही बोल रहे हो जो आपको मतलब सिखाया गया है कि आप देखिए मोदी जी ने गौरव जो है भारत का बाहर बढ़ा दिया है, मोदी जी ने ये कर दिया है। अब समस्या ये है कि आप मेरे लिए क्या कर रहे हो ना आप ये बता पा रहे हो, आप कैंडिडेट कौन होगा ना आप ये बता पा रहे हो। तो पहली बात तो ये है कि हम ये चाहते हैं कि जो कैंडिडेट हो वो कैंडिडेट जनता की पसंद का हो। मतलब आपने देखा होगा बहुत बार होता क्या है कि हमको लगता है कि एक कैंडिडेट जो है वो जिताऊ कैंडिडेट है, लेकिन हो सकता है कि वो जनता की पसंद का कैंडिडेट ना हो, ठीक है। हमारी कोशिश ये है कि जो कैंडिडेट अभी देखिए, जो दो कैंडिडेट हमने डिक्लेयर किए हैं लोकसभा के, हंड्रेड परसेंट यूनानिमिटी है हर एक एमएलए की और जनता की। भाई विनोद सुल्तानपुरी और विक्रमादित्य सिंह जी, इन दोनों के पीछे कोई डिस्प्यूट कहीं पे ना तो कॉन्स्टिट्यूएंसीज में है और ना ही पार्टी के अंदर है। इसी लिए जो मैं आपको बता रहा हूँ कि देर लग रही है, पर ये इसीलिए लग रही है क्योंकि हम ये चाहते हैं कि कैंडिडेट जो हो वो जनता की पसंद का हो और हर एक जो हमारा फैक्शन है उसकी पसंद का जो है नेता आपको दे।
इसका इसका ये मतलब निकाला जाए कि अभी तक जो नेता हैं कांग्रेस पार्टी में वो जनता की पसंद के बहुत ज़्यादा हैं और अब उनको निकालने में मुश्किल महसूस
नहीं देखिए, आप जो हम चालीस सीटें लेके जो हम जीते, ठीक है, इसके पीछे मैं सबसे बड़ा हाथ ये बताऊंगा कि लगभग तैंतीस से चौंतीस सीटें जो जो हमारी टिकटें थी, जो जो लोग जीते हैं, जो हमारी अड़सठ सीटें थी, उन अड़सठ सीटों में लगभग साठ से इकसठ जो टिकट्स थी वो टिकट्स बिल्कुल सही टिकट्स गई थी, ठीक है जी। तो अगर टिकट सिलेक्शन आपका ठीक होगा, आपकी आधी बैटल आपकी वहीं पे आप जीत जाते हो। मैं ये बोल रहा हूँ कि इस समय हालात ऐसे हैं Himachal Pradesh के अंदर कि कोई भी कैंडिडेट जीत सकता है, लेकिन हम ये चाहते हैं कि किसी भी कैंडिडेट को जो हम जो टिकट दे के उसको रिप्रेजेंटेशन के लिए हम भेजें, तो वो रिप्रेजेंटेशन ऐसी होनी चाहिए कि वो हर फैक्शन का उसको जो है समर्थन मिले और सबकी कंसेंसस का ये कैंडिडेट होना चाहिए।
कॉन्फिडेंटली वो ये भी कह रहे हैं कि चार जून को न केवल सेंटर में बल्कि प्रदेश में भी उन्हीं की सरकार बनेगी। क्या इसके पीछे उनका कॉन्फिडेंस हो सकता है?
देखिए, ये कॉन्फिडेंस नहीं है। जो मैनिफेस्टो आया है भारतीय जनता पार्टी का, वो बिल्कुल इंडिया शाइनिंग के मैनिफेस्टो जैसा है। जब उस समय होता क्या है कि जब आप पावर में ज़्यादा समय तक रह सकते रह जाते हो, आपको ये लगता है कि जो है जनता हम जो बोलेंगे वो कर लेगी, और वो ठीक भी हैं। वो ठीक इसलिए हैं क्योंकि इनका जो कोर जो समर्थक है वो समर्थक इस प्रकार का बन गया है कि आप चाहे जो मर्जी करो, ठीक है, आप इस खूंटे से उठाकर दूसरे खूंटे पे बांध दो, वो कोई प्रोटेस्ट नहीं करता। अब आप देखिए कि इससे पहले भी कांग्रेस से लोग जो हैं ये गए, क्यों गए, किस लिए गए, मैं उसमें जाना नहीं चाहता, आ, लेकिन ये चुपचाप उनको स्वीकार करते रहते हैं। तो इस बार भी शायद उनको यही लग रहा है कि नरेंद्र मोदी जी की छवि शायद इतनी बड़ी है कि आपको ना तो रोज़गार के बारे में बात करने की ज़रूरत है, ना आपको अर्थव्यवस्था के बारे में बात करने की ज़रूरत है, ना आपको किसानों के बारे में बात करने की ज़रूरत है, ना महंगाई के बारे में बात करने की ज़रूरत है, ना आपको सबसे बड़े स्कैम विश्व के जो कि आपका चुनावी बॉन्ड्स के रूप में आया है, इसके बारे में आपको बात करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो आपने क्या किया, जो आपकी पुरानी स्कीमें चली रही हैं उसी के ऊपर थोड़ा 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 बढ़ाकर आपने बोला कि ये हमारा जो है ये दृष्टि पत्र है। मतलब दृष्टि पत्र एक फॉरवर्ड लुकिंग होना चाहिए। दृष्टि पत्र में मतलब हर एक वर्ग की जो एस्पिरेशन जो है वो होनी चाहिए, वो हो या ना हो, लेकिन जो पार्टी है उसको प्रयत्न करना चाहिए कि इस रास्ते पे या इस डगर पे हम चलने वाले हैं।
उन्होंने ये भी बात कही।
मुद्दे रहने वाले हैं धर्मशाला उपचुनाव में कांग्रेस की तरफ से? आप तो पूरा होमवर्क
नहीं देखिए, धर्मशाला उपचुनाव में हमारे मुद्दे तो सेम हैं जो कि आज से चौदह महीने पहले थे। देखिए हमारे जो दस गारंटियां हैं, हम दस गारंटियों के ऊपर अडिग हैं और हमारे मुद्दे बड़े सिंपल हैं। सबसे बड़ा मुद्दा तो आ, हम नहीं बोल रहे, ये जनता बोल रही है। सबसे बड़ा मुद्दा आप देखिए क्या है कि एक व्यक्ति जो कि पिछले पूरा खानदान उससे पहले एक जो है कांग्रेस की विचारधारा वाला था और एकदम से वो छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में आ गया। अब भारतीय जनता पार्टी का समंजस देखिए कि जिसको कल तक आप बोल रहे थे कि मतलब इनको ठोकना है, आज आपको उनके पैर पड़ना पड़ रहा है। सो एक इतनी कॉन्ट्रडिक्शन वाली स्थिति है। कांग्रेस वाले अपने को सोच रहे हैं कि हम बिल्कुल हमको ठग लिया, भारतीय जनता पार्टी वाले सोच रहे हैं हमारे साथ क्या हो गया। तो आप देखिए कि अगर किसी के दिमाग में ये था कि ये दोनों साथ में मिल जाएंगे और साथ में काम करेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये दोनों छिन्न भिन्न हो गए हैं। तो सबसे बड़ा मुद्दा तो जनता का ही है कि हमारे साथ जो कुठाराघात हुआ है इसका हमने बदला लेना है। और उसके बाद जो मुद्दे हैं, जैसे मैंने आपको बोला, जो हमारी गारंटीज़ हैं उन गारंटीज़ को हमने पूरा करना है। आपका ओपीएस ऑलरेडी लागू हो गया है। एक और चीज़ जो मैं आपको बताना भूल गया, बहुत ही महत्वपूर्ण, भारतीय जनता पार्टी जो है ये ओल्ड पेंशन स्कीम की विरोधी पार्टी है। जैसे ही राजस्थान के अंदर इनकी सरकार बनी, पहला काम इन्होंने किया कि जो ओपीएस की नोटिफिकेशन थी और ओपीएस जो मिलना शुरू हो गया था उसको इन्होंने वापस कर दिया। तो ये भी हो सकता है कि आ, मतलब Himachal Pradesh के अंदर अगर ये आने की कोशिश करें तो हो सकता है इनका मुद्दा यही को किसी प्रकार हम ओपीएस को बंद कर दें। तो हमने जो जो वादे किए थे, चाहे ओपीएस का हो, महिलाओं का पंद्रह सौ रुपये का हो, चाहे हमारा जो स्टार्टअप फंड है, ये सब हो, इनको हमने सुचारू रूप से हमने पूरा करना है।
भवानी जी, मैं दो सवाल पूछूंगा।
बताइए सर।
एक central university and second smart city project, इसके बारे में आपका मतलब प्रेजेंट सरकार का क्या विजन है?
Okay, हाँ जी,
ये जो स्मार्ट सिटी धर्मशाला के प्रोजेक्ट्स हैं,
हम्म,
मतलब इसका क्रेडिट या डिसक्रेडिट आप किसको मानते हैं? और सेंट्रल यूनिवर्सिटी का जो मुद्दा तीस करोड़ का है, उसके पीछे टेक्निकली क्या कारण है और ये कब तक सॉल्व होने वाली है?
हम्म। नहीं देखिए, जो टेक आपका सेंट्रल यूनिवर्सिटी का मुद्दा है वो बड़ा सिंपल सा मुद्दा है, मतलब इतना टेक्निकल मुझे लगता नहीं वो है कि तीस करोड़ की डिमांड है। अब वो तीस करोड़ तीस करोड़ है, बीस है या चालीस है, इसको एक बार अगर असर्टन कर लें उसके बाद ये जो है पेमेंट हो जाएगी।
सर, मैं आपको उस रिपोर्ट का हवाला देना चाहूंगा जिसमें ये तीस करोड़ मांगे गए थे, उसको तकरीबन अगले महीने एक साल हो जाएगा।
हाँ जी बताइए। हम्म हम्म
तो एक साल में इस सरकार का क्या उसके प्रति एटीट्यूड रहा, जो अब तीस था बीस था, टेक्निकली बात सरकार ही।
हम्म हम्म हम्म। नहीं देखिए, अभी जो मुझे पता है ये इवैल्यूएशन के लिए गई है। जो भी इवैल्यूएशन की रिपोर्ट आती है, अब जैसे हमने आपको पहले बोला था, एक बड़ा ही ज्वलंत मुद्दा है।
मैं आपको और दुरुस्त कर दूं कि 2007 में सेंट्रल यूनिवर्सिटी यूपीए की सरकार की देन है, तो 2007 से 24 में बात कर रहे हैं हम।
बताइए। हाँ हाँ हाँ
2009 में इसकी घोषणा हुई।
हाँ। नहीं, मेरा मेरा इसमें कोई डिस्कनेक्ट ही नहीं है। मैं सिर्फ ये बोल रहा हूँ कि वो इवैल्यूएशन के लिए गया है, जैसी उसकी रिपोर्ट आती है, जो भी रिपोर्ट बोलेगी उसके हिसाब से काम हो जाएगा।
वैल्यूएशन हुई है।
कितना जी?
वैल्यूएशन तो हो चुकी है किस करोड़ रुपए जमा कराना सरकार को यही पक्ष आरोप लगा रहा है कि कांगड़ा से
दोबारा दोबारा
नहीं, वो रिवैल्यूएशन के लिए गया है सर। ये इसका जैसी ही रिपोर्ट आती है, मतलब जैसे कि मतलब इसके आने से पहले मुझे पता था कि ये एक बड़ा ज्वलंत मुद्दा है यहाँ पर, इसके बारे में बात होगी, तो जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन है वो यही कि रीवैल्यूएशन रिपोर्ट जब भी आएगी, चाहे वो तीस करोड़ का बीस हो या तीस का चालीस हो, उसके हिसाब से जमा हो जाएगा।
लेकिन सर सरकार को सरकार को पता था कि चुनाव आ रहे हैं, लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं, आप भी दूसरी बार के विधायक हैं और ऐन चुनावों के समय जो है वो आपको भी ज़िम्मेदारी दी गई।
ठानी जी अगर बात करें कहीं ना कहीं
कांगड़ा से एक ही मंत्री रहे लंबा समय, जबकि चार मंत्री कांगड़ा से रहते थे। विपक्ष भी इसी मामले को लेकर जो है वो सरकार पर लगातार आरोप लगा रहा था और आपके जो विधायक हैं वो भी इसीलिए छोड़ के गए कि भेदभाव हो रहा है। तो क्या कहना चाहिए?
नहीं, पर भेदभाव देखिए, भेदभाव का कोई एक डायरेक्शन अगर हो, मैं सिर्फ फतेहपुर का छोटा सा मैं आपको बताता हूँ कि जो आप कहते हैं कि ये फैक्शन है या वो फैक्शन है, फतेहपुर एक बड़ी छोटी सी हंड्रेड परसेंट रूरल कॉन्स्टिट्यूएंसी है जो कहीं पे एक जगह पे कहीं पड़ी हुई है। मुख्यमंत्री जी से और इस सरकार से पिछले चौदह महीने के अंदर फतेहपुर के अंदर एक जो है इंडोर स्टेडियम लगभग दस करोड़ का, एक तीन मंजिला जो है एक लाइब्रेरी, पब्लिक लाइब्रेरी, उसके बाद एक बस अड्डा, एक Rajiv Gandhi day boarding school, एक सिविल जज कोर्ट, एक वॉर मेमोरियल, एक इंडस्ट्रियल एरिया, एक 105 करोड़ का पुल और इसके अलावा और भी तीन चार चीज़ें हैं बड़ी बड़ी जो लगभग साढ़े चार सौ करोड़ की है। ये तो तो भेदभाव कहाँ है ये आपको पता नहीं चलेगा। ढंगवार का ढाई सौ करोड़ का प्रोजेक्ट सबसे बड़ा, आप देखिए वो धर्मशाला के लिए सैंक्शन हुआ है। तो अगर भेदभाव होता तो इसको उठाकर कहीं और डाल जो किया जा सकता था। सिमिलरली जो यूनिटी मॉल वाला जो मैंने अभी जो पढ़ा, मैं इसके अंदर मैं मुझे पता नहीं एग्जैक्टली क्या है, पर वो स्पेशल स्पेशल हाँ स्पेशल पैकेज का प्रोजेक्ट है, बट धर्मशाला आ रहा है तो मतलब जो रिकमेंडेशन होती है वो जाती है।
सेंटर का प्रोजेक्ट है।
अब जैसे C R F C I C R I F का जो मेरा पुल है वो हमने डी पी आर भेजी तभी वो वहाँ पर आया, चाहे पैसा जहाँ मर्जी से आ रहा हो। तो मेरा बोलने का मतलब ये है कि जितने भी बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, मैं देख रहा था कि आपने एक इसके बारे में स्मार्ट सिटी के बारे में बात की कि लगभग तेरह सौ लाइटें लग चुकी हैं और दो हज़ार लाइटें और लगेंगी, वो स्मार्ट सिटी के थ्रू ही लग रही हैं। तो भेदभाव तो तब होता है कि जब आप फंडिंग को रोक दीजिए, भेदभाव तब होता है जब आप प्रोजेक्ट्स को उठाकर कहीं और ले जाइए। मुझे वो तो कहीं मतलब इन छह कॉन्स्टिट्यूएंसीज में नजर नहीं आया।
ठानी जी अगर बात करें जैसे कि आपने कहा कि जो डेवलपमेंट है वो रुक नहीं रही है, कांग्रेस लगातार करवा रही है, परंतु कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि जो गारंटियों की बात आप कर रहे हो धरातल पे उस तरह से पूरी हो पाई जिस तरह से होनी चाहिए पहला?
ओके।